दोस्तों, आज का जो हमारा ये टॉपिक है, पहचान पत्र हम मंगवाए कैसे घर बैठे बिल्कुल आसानी के साथ। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं ये जो है हमारा पहला पहचान पत्र है, जो कि जब मैं अप्लाई किया था तो उस समय आया था। लेकिन दोस्तों साथ में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो है दूसरा, जो कि लैंडस्केप में लेटा हुआ है, ये हमने रिट्राइव किया था, यानी कि फिर से ये हमने मंगवाया है। तो किस प्रकार से आपको मंगवाना है घर बैठे बिल्कुल ऑनलाइन, इसका पूरा प्रक्रिया हमने बताया है। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरी केयरफुली ज़रूर देखिए, तभी आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएंगे। और साथ ही एक भी यहाँ पे डाटा अगर आप मिसमैच करते हैं तो आपका पहचान पत्र नहीं भेजा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से हम पहचान पत्र को घर बैठे मंगाएंगे। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे जो देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, वोटर हेल्पलाइन। चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। ये दोस्तों वोटर हेल्पलाइन का आपके सामने डैशबोर्ड ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप जो देख पा रहे हैं वोटर रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे आपको नॉर्मली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो देख पा रहे हैं आपको दिख रहा है करेक्शन ऑफ एंट्रीज फॉर्म 8, इस पे आपको नॉर्मली क्लिक करना है। क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे आए होंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पे आप जो है ना वोटर हेल्पलाइन का रजिस्ट्रेशन कर ले खुद का। इसके बाद ही यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन होगा। तो चलिए हम यहाँ पे लेट्स स्टार्ट पे क्लिक करते हैं। क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ से आपको बोला जा रहा है कि क्या आपके पास पहचान पत्र है, तो नॉर्मली आप यहाँ पे यस पे ही क्लिक रहने दें और नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपसे पहचान पत्र संख्या पूछा जाएगा, तो वो पहचान पत्र नंबर यहाँ पे आपको डालना है। इसके अलावा यहाँ से आप अपना स्टेट चूज करेंगे और साथ ही यहाँ से फेस डिटेल्स पे क्लिक करके और यहाँ से प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं दोस्तों आपके पहचान पत्र से रिलेटेड जो भी डाटा होंगे वो सारे डाटा यहाँ पे आपको शो करेंगे। नॉर्मली आप सारे डाटा को टैली कर लीजिए कि सही है या नहीं। इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करिए। अब दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए सबसे पहले आपको आधार डिटेल्स में यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल लेना है, ताकि आपका पहचान पत्र में आधार सीडिंग भी हो जाए। तो इसलिए यहाँ पे आप जो है ना आधार ज़रूर यहाँ पे नंबर डालें, ताकि आपका पहचान पत्र आधार से लिंक रहे। इसके अलावा दोस्तों कोई एक मोबाइल नंबर यहाँ पे डालिए, साथ ही अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डालिए और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देने वाली जो चीज़ें हैं, यहाँ पे जो देख पा रहे हैं, अगर आपको यहाँ पे सुधार करनी है पहचान पत्र में तो इस पर क्लिक करेंगे। और अगर मान लीजिए आपको बिना सुधार किए हुए पहचान पत्र आपको घर पे चाहिए है तो issue of replacement EPIC without correction पे आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों चूंकि हमें पहचान पत्र मंगवानी है तो नॉर्मली हम इसी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आपका कार्ड क्या हुआ, लॉस्ट हुआ या फिर टूट चुका है। तो जो भी चीज़ें आपको यहाँ पे पसंद आए वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ से क्राइटेरिया को चूज कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे डिस्ट्रॉयड ऑप्शन को चूज करेंगे जो 2 नंबर वाला है। अब यहाँ से डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे।
नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ से आप अपने प्लेस का जो है डिटेल्स यहाँ पे डालेंगे, कौन सा आपका प्लेस है, यानी कि निकट का सिटी। इसके बाद डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। डन के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने फॉर्म एट का प्रीव्यू नजर आएगा। यहाँ पे फिर से आप टैली कर ले डाटा को। इसके बाद यहाँ से कंफर्म के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपका जो है ना एप्लीकेशन फाइनल सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप केयरफुली देख ले कि कोई डाटा यहाँ पे गलत तो नहीं है। इसके बाद ही आप कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे ही आप यहाँ पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फाइनल सबमिट हो जाएगा और लगभग लगभग सात से आठ दिन में आपके घर पे ये आ जाएगा।